चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह, क्या आप जानते हैं उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कैसे चंद्रमा बना? चंद्रमा की उत्पत्ति के बारे में एक नया शोध सामने आया है। इसका मानना है कि अरबों साल पहले एक बड़ा ग्रह पृथ्वी से टकराया था। इस टक्कर के फलस्वरूप चांद का जन्म हुआ था। शोधकर्ता अपने इस सिद्धांत के पीछे अपोलो के अंतरिक्ष यात्रियों के जरिए चांद से लाए गए चट्टानों के टुकड़ों का हवाला दे रहे हैं। इन चट्टानी टुकड़ों पर थिया नाम के ग्रह की निशानियां दिखती हैं। शोधकर्ताओं का दावा है कि उनकी खोज पुख्ता करती है कि चंद्रमा की उत्पत्ति टक्कर के बाद हुए भारी बदलावों का नतीजा थी। ये अध्ययन एक साइंस पत्रिका में प्रकाशित हुआ है। वैसे ये कोई नया सिद्धांत नहीं है। ये पहले से माना जाता रहा है कि चांद का उदय खगोलीय टक्कर के परिणाम स्वरूप हुआ था। हालांकि एक ऐसा दौर भी आया जब कुछ लोग कहने लगे कि ऐसी कोई टक्कर हुई ही नहीं थी। लेकिन वर्ष 1980 के आसपास से इस सिद्धांत को स्वीकृति मिली हुई है कि 4.5 बिलियन साल पहले पृथ्वी और थिया के बीच हुई टक्कर ने चंद्रमा की उत्पत्ति की थी। थिया का नाम ग्रीक पौराणिक कथाओं में मौजूद सीलीन की मां के नाम पर रखा गया था। सीलीन को चांद की मां कहा जाता है। समझा जाता है कि टक्कर होने के बाद थिया और धरती के टुकड़े एक दूसरे में समाहित हो गए और उनके मिलने से चांद की पैदाइश हुई थी। ये सबसे आसान थ्योरी है जो कंप्यूटर सिमुलेशन से भी मेल खाती है, लेकिन इसकी सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि किसी ने भी थिया की मौजूदगी का प्रमाण चांद के चट्टानों में नहीं देखा है। चंद्रमा पर बेशक थिया के निशान मिले हैं, लेकिन इसकी संरचना आमतौर पर पृथ्वी सरीखी है। अध्ययनकर्ताओं की टीम के अगुआ यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगेन के डॉक्टर डेनियल हेवार्ड्ज के अनुसार अब तक किसी को इस टक्कर सिद्धांत के इतने दमदार सबूत नहीं मिले हैं। उन्होंने कहा, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच छोटे-छोटे अंतर हैं जिसे हमने इस नमूनों में खोज निकाला है। ये टक्कर की अवधारणा को पुख्ता करता है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैलिडे उन वैज्ञानिकों में हैं जो ये देखकर चकित हैं कि चांद की चट्टानों पर मिली थिया की सामग्री और पृथ्वी के बीच बहुत अंतर मामूली अंतर है और सूक्ष्म है। ओपन यूनिवर्सिटी के डॉक्टर महेश आनंद इस शोध को रोमांचकारी बताते हैं, लेकिन वे यह कहते हैं कि मौजूदा तथ्य चांद के लाए गए महज तीन चट्टानी नमूनों के आधार पर निकाले जा रहे हैं। हमें इन चट्टानों को पूरे चंद्रमा का प्रतिनिधि मानने के प्रति सावधानी बरतनी चाहिए। इस लिहाज से चांद की अलग-अलग चट्टानों का विश्लेषण भी जरूरी है, तभी आगे कुछ पुष्टि की जानी चाहिए।
कुछ और सिद्धांत बताते हैं कि चांद और पृथ्वी की संरचनाएं लगभग एक जैसी क्यों हैं, क्योंकि टक्कर से पहले पृथ्वी और अधिक गति से घूमती थी। एक और सिद्धांत ये भी है कि थिया आकार में कहीं ज़्यादा बड़ा ग्रह था। एक और विवादित सिद्धांत नीदरलैंड के ग्रोनिंजेन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर राउडी मेइजेर का है। इसके अनुसार पृथ्वी की सतह के करीब 2900 किलोमीटर नीचे एक नाभिकीय विखंडन के फलस्वरूप पृथ्वी की धूल और पपड़ी अंतरिक्ष में उड़ी और इस मलबे ने इकट्ठा होकर चांद को जन्म दिया। उन्होंने बीबीसी से बातचीत में कहा कि पृथ्वी और चंद्रमा की संरचना में अंतर के नए निष्कर्षों के बाद भी उनके दृष्टिकोण में कोई बदलाव नहीं हुआ है। वह कहते हैं कि जिस अंतर के बारे में कहा जा रहा है वो बहुत मामूली है। हमें नहीं मालूम कि चांद का निर्माण किस तरह हुआ। ज़रूरत है कि हम चांद पर जाएं और उसकी सतह के काफ़ी नीचे की चट्टानों को खोजें जो अब तक अंतरिक्ष में आने वाली आंधियों और खगोलीय प्रभावों से प्रदूषित नहीं हुई हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार के आने वाले वीडियो सबसे पहले मिल सकें।